इकाई छे सुबह सुप्रभात बाल दोस्तों सुप्रभात रीचर बाल दोस्तों, हमारे देश विदेशों में कई सारी विकलांग व्यक्तिया है जिसने कई सिधियां प्राप्त की हैं जैसे की सुधा बहन सुधा बहन आनन जिला में चांगा गाउं की रहने वाली है सुधा बहन अंध महिला थी सुधा बहन का नाम विश्व की प्रथम अंध महिला सरपंज के पद पर गिनिस बुक रिकॉर्ड में लिखा गया है बाल दोस्तों ऐसा ही एक दूसरा विकलांग व्यक्ती वॉल्टर था वॉल्टर आफरिका देश का अपाहिज लड़का था वॉल्टर अपाहिज होते हुए भी उँची कूद में सिध्धी पाई वॉल्टर बच्पन में पोलियों की बिमारी से विकलांग था लेकिन उसकी महनत और कोशिस से उसने गूँची कूद में सिध्धी प्राप्त की और विश्व रिकौर्ड बनाया था तो चलो बाल दोस्तों मैं आज आपको ऐसी ही एक पोलियों से विकलांग बालिका रेश्मा की कहानी सुनाता हूँ आप सब ध्यान से सुनिए सुबह सुबह रेश्मा ने देखा कि घर के सभी लोग सफाई में व्यस्त है कोई सामान ज़ाड रहा है तो कोई मकडी के जाले उतार रहा है रेश्मा ने सोचा जरूर आज कोई खास बात है मा, आज कोई खास बात है? सब इतनी सुबह उठकर घर की सफाई में जुटे है रेश्मा ने उच्छुकता से पूछा हाँ बिटिया रानी, त्योहार के दिन है, भूल गई क्या? पहले से ही साफ सफाई हो जाए, तो अच्छी तरह त्योहार का आनंद ले पाएंगे रेश्मा ने कहा, ओ, मैं तो एकदम बुलक कड़ हो गई हूँ, पर मा, आपने मुझे तो कोई काम सौपा ही नहीं, मैं क्या करूँ, बताओ मा मा ने कहा, अच्छा चलो, पहले नहाँ धोकर तयार हो जाओ, फिर बताऊंगी बहुत से काम है रेश्मा ने रुवां से स्वर्मे कहा, मैं भी आपकी मदद करना चाहती हूँ मा ने कहा, मदद तो मैं जरूर लूँगी, मैंने तुम्हारे लिए कई काम सोच रखे हैं, नहाँ धोकर नास्ता कर लो, फिर बताऊंगी कहते कहते मा ने रेश्मा को उसकी पहिये वाली कुर्सी पर बैठा दिया रेश्मा ने अपनी पहिये वाली कुर्सी को धीरे धीरे धकेला, और अपने दैनिक कार्यों में लग गई रेश्मा जब पांच साल की थी, तभी से उसके दोनों पैर काम नहीं करते थे उसे बहुत तेज बुखार हुआ, और घुटनों से नीचे दोनों पाउं एकदम बेजान हो गए बहुत इलाज करवाया, पर रेश्मा के पाउं में जान नहीं आई उसे पोलियों हो गया था, रेश्मा बहुत हिम्मत वाली लड़की थी शुरू शुरू में उसे जरूर दूसरों की सहायता लेनी पड़ी परन्तु अब ग्यारह साल की उम्र में वह अपने सारे काम स्वयम करती है वह अपने परिवार पर अपने काम के लिए निर्भर नहीं रहना चाहती परिवार के सभी सदस्य, पिता जी, छोटा भाई गोलू, दादी जी, दादा जी सभी उसे बहुत प्यार करते हैं वह सब की आखों का तारा है मा ने रसोई घर में सारे बर्तन, डिब्बे, बोतलें नीचे उतार कर साफ कर दिये थे उन्होंने रेश मा को आवाज दी रेशू, अगर तुमने नाश्टा कर लिया हो, तो काम में मेरा हाथ बटाओ हाँ मा, मैंने नाश्टा कर लिया रेश मा अपनी कूरसी को धकेलते हुए, रसोई घर में पहुँची रेश मा मा को बर्तन डिब्बों पर लेबल लगा लगा कर पकड़ाती गई और मा उन्हें व्यवस्थित धंक से सजाती गई रसोई घर फिर से चमचमाने लगा पिता जी दफ्तर चले गए मा को लड्डू बनाने के लिए कुछ जरूरी सामान चाहिए था गोलू तो बहुत छोटा है दादी जी, दादा जी बहुत बुजुर्ग है अब सामान लाए कौन? मा परेशान थी रेश्मा ने कहा सामान मैं ले आऊंगी बस आप मुझे सामान की लिस्ट और एक थेला दे दिजिए मा ने कहा तुम ले आऊगी? अकेली? रेश्मा ने कहा हा मा, एक बार पहले भी तो लाई थी रेश्मा की आवाज में द्रिडता थी मा ने कहा तो ठीक है, तुम ही ले आऊ लेकिन ध्यान से जाना सारा सामान नुकड़ वाली दुकान से ही मिल जाएगा थोड़ी देर बाद रेश्मा सारा सामान लेकर लोटी उसने गोलू को आवाज दी गोलू, ये लो, तुम्हारे लिए टौफी लाई हूँ गोलू टौफी पाकर खुशी से उचलने लगा कुछ ही दिन बीते थे एक दिन शाम को रेश्मा का घर दियों के जिल मिल प्रकाश से जग मगाने लगा पूरा महला जग मगा रहा था जहां देखो वहां रोश्नी ही रोश्नी थी क्या जमीन, क्या आस्मान दादी जी ने बताया कि दिपावली अंधेरे पर उजाले की जीत का त्योहार है बुराई पर अच्छाई और असत्य पर सत्य की सदा जीत होती है इस दिन रावन को पराजित कर राम अयोध्या लोटे थे उसी खुशी में यह त्योहार मनाया जाता है रेश्मा और गोलू बड़े ध्यान से दादी जीन की बातें सुन रहे थे कुछ देर बाद सबने मिलकर पूजा की और प्रसाद खाया गोलू अपने दोस्तों के साथ पटाखे छुडाने में मगन हो गया रेश्मा अपने दादा दादी के साथ फुल जड़ियां जला रही थी इतने में रेश्मा ने क्या देखा कि गोलू ने जिस पटाखे को बुझा हुआ समझ कर छोड़ दिया था उसमें से चिंगारिया निकलने लगी है गोलू की पीट पटाखे की तरफ थी रेश्मा चिल्लाई गोलू गोलू बचो तुम्हारे पिछे पटाखा है पटाखों के शोर में रेश्मा की आवाज दब गई बाकी लोग कुछ समझ पाते सबसे पहले रेश्मा जल्दी जल्दी कुरसी को धकेलती गोलू के पास जा पहुँची उसने गोलू को जोर से धक्का दिया और खुद आगे निकल गई धडाम जोर का धमाका हुआ रेश्मा की फूर्ती ने गोलू को जलने से बचा लिया गोलू को कुछ समझ ना आया कि उसे धक्का किस ने दिया और क्यों धमाके की आवाज सुनकर माँ पिता जी भी बाहर दोड़े चले आये कुरसी रेश्मा के उपर थी और रेश्मा नीचे पिता जी ने कुरसी सिधी की और रेश्मा को उस पर बैठा दिया मा भेभीत थी बोली रेश्मा ने उन्हें सारी बात बताई सबने रेश्मा की पीठ थप थपाई गोलू रेश्मा के पास आकर नाट की ये धंग से बोला दीदी आज तो आपने मेरी जान बचाली आपका यह धमा के दार धक्का मुझे हमेशा याद रहेगा सभी लोग खिल खिला कर हस पड़े रेश्मा की शारेरिक कमी उसके इरादों में कभी बाधा नहीं बनी वह आज भी उतनी ही जिन्दा दिली और परिश्रम से अपना जीवन जी रही है उसकी हर सुबह नई सुबह होती है वह हर सुबह अपने काम में नए इरादे से जुट जाती है देखा बाल दोस्तों रेश्मा विकलांग होते हुए भी उसने कितनी भाधुरी से अपने नन्ने भाई गोलू को बचा लिया तो बाल दोस्तों पसंद आई यह कहानी हाँ टीचर अच्छा तो चलो फिर मिलेंगे धन्यवाद